आइए प्यारे बच्चों एवं दोस्तों, आज हम लोग न्यूटन के गति के प्रथम नियम को समझते हैं और थोड़ा देखते हैं कि आखिर इसमें क्या होता है। तो न्यूटन वो वैज्ञानिक थे जिन्होंने गति का प्रथम नियम दिया था, जिसके पहले गैलीलियो ने एक्सपेरिमेंट किया था, जिसमें कि उन्होंने यह दिखाया था कि यदि किसी एक ट्रायंगुलर सरफेस से यदि एक बॉल को गिराया जाता है तो ये बॉल नीचे आने के बाद फिर से ये आगे की तरफ बढ़ती चली जाती है। ये बॉल आगे की तरफ तब तक बढ़ती चली जाएगी जब तक कि इसको रोका ना जाए। कहिए कि क्या हाथ नहीं लगाएंगे तो ये बढ़ती चलेगी? नहीं, ये कुछ दूरी पर जाकर रुक जाएगी। लेकिन कैसे रुकती है? तो जो सतह है, ये जो सतह है, ये सतह इस बॉल पर एक उल्टी दिशा में बल लगाती है जो कि बॉल को रोकने का कार्य करती है। मतलब यदि वो बल नहीं होता तो फिर ये जो बॉल है, गेंद है, ये आगे की तरफ बढ़ती ही चली जाती। इसको अच्छे से परिभाषित किया न्यूटन महोदय ने और उन्होंने बताया कि किसी वस्तु पर, किसी वस्तु पर जब तक कोई बाहरी बल, बाहरी असंतुलित बल न कार्य करे तब तक वह वस्तु अपनी पूर्व की अवस्था को बनाए रखती है, पूर्व की अवस्था को बनाए रखती है। मतलब यदि कोई वस्तु गति कर रही है तो चाह रही है कि हम इसी वस्तु, इसी सतह पे गति करते रहें। कब तक? जब तक कि उस पर कोई बाहरी असंतुलित बल कार्य ना कर दे। फिर यदि कोई वस्तु रुकी हुई है तो वो चाहती है कि हम इस पर हमेशा रुकी रहें। कब तक? जब तक इस पर कोई वस्तु, इस पर कोई बाहरी बल न कार्य करे। इसको न्यूटन ने गति का प्रथम नियम कहा था और इसे उन्होंने एक खास नाम दे दिया था, जड़त्व का नियम, जड़त्व का नियम, जिसे कि लॉ ऑफ inertia, inertia भी कहा जाता है, लॉ ऑफ inertia भी कहा जाता है, जो कि प्रत्येक वस्तु की यह अपनी गुण होती है कि जो वस्तु जिस अवस्था में होती है वो उसी अवस्था में हमेशा बनी रहना चाहती है, जब तक कि उस पर कोई बाहरी असंतुलित बल कार्य न करता हो। इसको समझने के लिए हम लोग कर क्या सकते हैं कि यदि हम लोग देखें तो ये जो जड़त्व जो है वो लगभग तीन प्रकार का होता है। एक होता है कि विराम का जड़त्व, अर्थात जो वस्तु विराम में है वो चाहती है कि हम अपनी विरामावस्था को कायम रखना चाहते हैं, मतलब वो विराम में ही रहना चाहती है। एक जड़त्व जो है वो चाहती है कि मैं हमेशा चलते ही रहूँ। और एक जड़त्व जो है दिशा का जड़त्व, जो कि यह बताती है कि वो किस दिशा में वस्तु चलना चाहती है। तो इस प्रकार से जो जड़त्व का है यह दो तीन प्रकार के, एक है विराम का जड़त्व, विराम का जड़त्व, दूसरा है गति का जड़त्व और तीसरा है दिशा का जड़त्व। तो इस तरीके से जो है वो जड़त्व के तीन नियम हैं जो कि हम लोग देखते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। अब इसके कुछ उपाय देखिए या कुछ हम लोग के दैनिक जीवन में देखिए कि कहाँ कहाँ हम लोग इसको महसूस कर सकते हैं। तो हम लोग करते क्या हैं कि एक गिलास ले लेते हैं और इस गिलास के ऊपर एक अपने किसी कॉपी का एक जो ऊपर का जो कूट होता है, हार्ड जो पेपर, उसे रख दें और इसके ऊपर ठीक गिलास के ऊपर एक सिक्का रख दें, जो भी हो, एक दो एक दो रुपये का जो भी सिक्का हो। और यहाँ पर रखकर तेज़ी से हम लोग इसको स्ट्राइक करते हैं कूट को। क्या देखेंगे कि अगली अवस्था में क्या पाया जाएगा कि गिलास के अंदर सिक्का आकर गिर जाएगा और कूट जो होगा वो थोड़ी दूर पर जाकर गिर जाएगी। सवाल उठता है कि कूट के ऊपर यह सिक्का था तो फिर सिक्के के साथ कूट को भी चला चला जाना चाहिए था, लेकिन नहीं, यहाँ पे क्या यदि देख रहे हैं हम लोग तो पहले दोनों विराम अवस्था में थे तो विराम का जड़त्व तो हो गया, लेकिन जैसे ही हिट किया गया तो केवल कूट को हिट किया गया लेकिन सिक्के को हिट नहीं किया गया। तो कूट जो है ये इसमें गति का जड़त्व हो गया, जबकि यह जो सिक्का है ये अपनी विराम के जड़त्व को कायम रखा। लेकिन जैसे ही यहाँ से खाली जगह हो गया तो एक दिशा की तरफ, नीचे की तरफ वो गिर गया। तो ये इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं कि तीनों को किसी एक्सपेरिमेंट में हम लोग देख सकते हैं। इसी प्रकार से जब हम लोग गाड़ी में बैठते हैं, बस में बैठते हैं, तो अचानक से जब बस खुल जाती है, जिस जो कि अभी हम लोग तैयार नहीं होते, तो फिर क्या होता है, तो हम लोग पीछे की तरफ झुक जाते हैं। हम लोग क्या करते हैं कि जब ऐसे रहेंगे तो हम लोग थोड़ी सी पीछे की तरफ झुक जाएंगे। तो इस तरीके से क्या होता है कि पीछे की तरफ झुकने से जो आखिर क्यों झुकें? तो पैर जो हमारे, जो कि गाड़ी के साथ, बस के सतह के साथ लगा हुआ है, वो आगे की तरफ चल गया, जबकि हमारा ऊपर का जो शरीर है वो अभी विराम का जड़त्व में है। पैर जो है वो गड़ी गति के जड़त्व में चला गया, जबकि शरीर का ऊपरी हिस्सा विराम की जड़त्व में है। तो विराम होने के कारण अपनी पूर्व की स्थिति को बनाए रखना चाहता है, जबकि ये पैर जो है गति का। और इस प्रकार से ऐसा कभी हो सकता है कि अचानक से हम लोग गिरने की स्थिति में चले आए। और यही कुछ होता है जब गाड़ी रुकती है, बस रुकती है, तो उस स्थिति में हम लोग ये देखते हैं कि पैर जो है वो तो सतह के साथ, बस के सतह के साथ लगा है, तो वो अचानक से रुक गया, जबकि हमारे ऊपर का शरीर जो है वो धीरे धीरे गति की अवस्था को कायम रखता है। और वैसी स्थिति में वो गति में रहता है, जबकि पैर विराम में, तो आगे आगे की तरफ हम लोग इस तरीके से झुक जाते हैं। तो ये जो है कुछ जड़त्व के उदाहरण हैं। तो जड़त्व जो है वो दैनिक जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन ये तभी कार्य करता है, ये ये जो है अपनी स्थिति को, किसी भी वस्तु की स्थिति को बनाए रखना चाहता है जब तक कि इस पर कोई बाहरी असंतुलित बल कार्य न करे। इसलिए जड़त्व का नियम जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसको कि न्यूटन महोदय ने दिया था। इसके बाद अगले क्लास में हम लोग देखेंगे न्यूटन के गति का द्वितीय नियम। तो आज के लिए इतना ही। आप देखते रहें वीडियो और लाइक और सब्सक्राइब करें तथा दूसरों को भी शेयर करें। Thank you.